हलो दोस्तों आप लोगा स्वागत है एच्टू अश्टवर्डी चैनल में देखिए हम लोग पढ़ रहे था मैथ तो आप लोगा डिमांड था कि मैथ में हम लोगों को पहले कॉंसेप्ट बताए यानि पहले थियोरी बताए इसके बाद क्योचन करवाएगा तो आप लोगो के डिमांड को पूरा करते हुए आज हम लोग स्टार्ट करेंगा नंबर सिस्टम यानि एकदम बेसिक बेसिक से पहले हम लोग कॉंसेप्ट पढ़ेंगे थियोरी पढ़ेंगे और इसके बाद हम लोग इसी से क्योचन करेंगे ठीक और यह क्लास आप लोग को साम में आज हम लोग जो नंबर सिस्टम पढ़ रहे हैं इसमें नंबर सिस्टम में जितना नंबर से रिलेक्टेड होगा एकदम जितना बेसिक से बेसिक हो सके और हाई से हाई तक जा सके ओस सब हम आज इसमें बताएंगे देखिए नाम है नंबर सिस्टम और विडियो स्टार्ट तो दीए सबसे पहले नंबर सिस्टम का हिंदी होता संख्या पदती इसमें सबसे पहले नंबर सिस्टम के बारे में बात हो रहा है इसका मतलब कि इसमें नंबर से रिलेटेड होगा यानी अगर हम लोग को number के बारे में बात किया जया कि number क्या होता है number is sent we know your जी जीरो से start까지 zero one two three four कहां तक बठना भी सांख्या बनाव atm का पींग तो दुनिया में जितना भी bank account का number देखिए का है जितना भी देखिए सब इसी बीच वाले संख्या से मिलके 0 से 9 तक का ही मिलके बना हुए आप लोग सोच सकते हैं कि कितना करोडों 700 करोड देशवासी हैं सबस्क्रोड देशवासी में पहले तो mobile number में बटा हुआ है इतना कितना users लोग है उसमें भी देखिए किसी का और जितना भी mobile का company है सबका अलग अलग नमबर रहता है तो सोचिए कि इसी नमबर से कितना सारा word बनाया हुआ है मतलब कितना सारा इसको divide करके बनाया हुआ जोड तो इधर उधर करके तो number आप लोग समझे नमबर क्या आता है जीरो से लेकर 12345789 तक यह हो गया number अब इसी में देखिए अब धीरे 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 आगे बढ़ते हैं अब इसमें भी इसको divide किया गया है जैसे यह तो number था 0 से 9 था अब इसमें भी हम लोग इसको divide कर दि cry kinds of tuleeicki KL *** यह तो number हम लोगे संख्या देखे अब संख्या का क्या क्यां का प्रकार अब संख्याओं का प्रकार और कोपी में आप लोगे राएगा तो एक नोट्स बाँ जाएगा तो फिर कोई प्रोब्लम नेः पर एक बार कॉंसेट्ट द्यान में रख लिया ने द्यान में बहल बैठा लके भी रिचेन बन जाएगा तो फर्स्ट क्या होता है फर्स्ट हम लोग होता है नेचुरल नमबर नेचुरल नमबर मतलब प्राकृतिक संख्या फर्स्ट क्या है नेचुरल नमबर इसका हिंदी क्या होता है प्राकृतिक प्राकृत संख्या देखिए प्राकृत संख्या क्या होता है हम लोग क्या देखे कि नंबर 0 से स्टार्ट होता है 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तर जाता है ठीक है और उसी के बाद आगे इसी से बीच से को रिलेट करके आगे पीचे करके कभी 0 का आगे, कभी 1 की को आगे पीचे करके और आगे शंखाया बनाया जाता है अब यहां पर क्या है natural number침all number किसको बोलते हैं नेजूरण नमबर इसी में से जो संख्या इसी ओनेटिरल नमबर बोलते हैं लेकिन उसमें 0 को हम लोग एड़ नहीं करते हैं यानि नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं 1,2,3,4,5,6, कहां तक 9 तक यानि यह क्या एक गिंती है जो हम लोग गिंती गिंते थे एक दो तीन चार्पा इसमें यह गिंती की संख्या जो एक से स्टार्ट हो और कहां तक जाए नौ तक जाए उसको बोलते ह ठोड़कर एक से आगे जितना भी संख्या है 9,10,11 बार मतलब जितना भी आगे तक जाए यह सब क्या प्राकृतिक संख्या लेकिन इसमें सुन्य नहीं आगा तो आई हो प्राकृतिक संख्या के बार में आप लोग सिख लिए होंगे हम देखिए क्योचन हम आपको समय गलत होगा ना तो ठीक नहीं होगा इसके बाद क्या सकेंड सकेंड क्या बोलता है सकेंड बोलता है हॉल नंबर हॉल नंबर मतलब पूर्ण संख्या देखिए पूर्ण संख्या क्या होता है अब आया हम लोग को पूर्ण संख्या सबसे पहले नेचुरल नंबर पढ़ें नेचुरल नंबर मतलब एक दो तीन चार पांच है साट नो दस एकार अबारति रह उधर मतलब जहां तक जाएगा अनन तक जाएगा लेकिन उसमें ज जीरो को भी add कर दी उसको बोलते हैं हम लोग haole number उसको बहुते हैं हाल नमबर मतलब की जो भी प्रकरितिक संख्या मैं जीरो के यान।ब भी दियाpower प्रकरीतिक संख्या है उसमें जीरो को add कर दिए सुरू में तो ऊह मुझे को wszyscy n來到 याणि अब मोल लिखना हो ओ तो हुआ नबर कहा सब्सक्राइब सब्सक्राइब छेसंख्या रिए प्रैकृतिक सं्ठ्या नहीं होता है यहाँ सब्सक्राइब सबसे छोटी प्राक्रितिक संख्या कौन सी है सबसे छोटी प्राक्रितिक संख्या कौन सी है और पूछ सकता है कि यहां से पूछ सकता है कि जीरो प्राक्रितिक संख्या या पूर्ण संख्या तो देखें जीरो तो प्राक्रितिक संख्या नहीं है तो जीरो क्या पूर्ण संख्या क्या जीरो है यहां तक हो गया दो अब आगे देखिए अब थर्ड थर्ड क्या बोलता है यह संख्या का परकार है अब थर्ड में आते हैं थर्ड में है अधिस्येट्यद के क्रमाते हैं संब यृइंध सब बता देंगे कि दों बच्चों सीखाएं गया ऊपटको मैथATHER पर वसे तो आपसार चोड़ेंगे इभेन नमबर मतलब संब संब्र मेर अब आधा लिगा तुछ यह बहुत आगे तरह का दका क्या जितना भी दुनिया का जितना भी competition होता है हर एक competition में यह सब basic चीजिए और यह सब जब भी math पढ़िएगा तो यह सब स्टार्टिंग से पढ़ना ही पढ़ेगा संक्या किसको बोलते हैं कि जो संक्या में दो से भाग देने पर उस संक्या पूरा पूरी क्या हो जाए उसी को बोलते हैं हम लोग संक्या यानि कोई भी natural नंबर हो कोई भी प्राकृतिक संख्या और इसमें ध्यान रखना प्राकृतिक संख्या के बारें बात कर रहें संख्या किसको बलते हैं कि कोई भी कोई भी नेचुरल नंबर यानि कोई भी प्राकृत संख्या प्राकृत संख्या जो कोई प्राकृतिक संख्या जिसमें या जिसको दो से भाग भाग देने पर, भाग देने पर, शेस जो होगा, वो कुछ नहीं बचे, यानि शेस क्या बचे जीरो, शेस जीरो बचेगा, इसका मतलए कि वो पूरा पूरी दो से विवाज़ दोगे, जैसे देखिए, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12 देखे हम क्या बोले हैं हम आप लोग को बोले हैं यहां 6 0 है यह इसमें एड मत कीजिएगा मतलग हम बोले हैं कि जो निचूरल नमबर है प्राकृतिक संख्या है उसमें देखें एक क्या है एक से प्राक्रितिक संख्या स्टार्ट वता लेकिन एक दो से पुरा पुरी विभाजित नहीं होगा तो उसको अगर इसमें कोई बोलेगा कि पूर्ण संख्या क्यों नहीं लिए तो देखे पूर्ण संख्या जीरो जीरो में नहीं लगेगा इसका भी कॉंसेट बताएंगा अब क्या है थार्ड के बाद फोर फोर देखिए इभें नंबर हो गया तो अब एक और क्या आएगा और नंबर और नंबर मतलब क्या बिसम संख्या और आप लोग टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर लिजेगा इसी के इस वीडियो के नीचे description में आप लोगो वहां क्लिक किजिएगा तो वहां पे टेलीग्राम का लिंक रहेगा उस पे टेलीग्राम में जूट जाएगा तो यह एक टाइप का नोट्स भी यह जो वना रहने नोट्स यह भी नोट्स वहां पे upload कर दिया जाएगा तो आप लोग राम से उसको देखर पढ़ सकते हैं लेकिन आप लोग लिखिएगा कॉपी में जवरूर अब देखिए वह और नमबर क्या आता है वैसी प्राकरितिक संख्या जिसको दो से भाग देने पर वो पूरा पूरी बिभाजित नहीं हो जाए यानि सेस्फल जीरो नहीं बचे सेस्फल कुछ और बचे उसको बलते हैं लोग और नमबर जैसे देखिए एक क्या है प्राकरितिक संख्या है और एक और नमबर भी है क्योंकि ये दो से बिभाजित टर्म लेकिन इसी में गल्दी होता है पच्वा अब हम लोगा क्या मिलेगा पच्वा हम लोगों मिलेगा प्राइम नमबर प्राइम नमबर मस्त चीज़ बता देंगे प्राइम नमबर प्राइम नमबर मतलब क्या जो इसका प्राइम नमबर का हिंदी होता अभाज संख्या अभाज संख्या या इसको और बोलते हैं एक चीज और अभाज संख्या या रूर संख्या अब देखिए अभाज संख्या यानि जो प्राइम नंबर है वो क्या आता है अद्मेन प्राइम नंबर वैसा नंबर है जिसमें हम लूग भाग देंगे मानब जब करें कि इसे नंबर यot до वह ग हैसे पता करेंगे प्रारम इसको बोलते हैं जिसको भाग से भाग लगे और एक के अलावा जो खुद संख्याओं अपने आप उससे भाग लगे उसी को हम लोग भोलते हैं प्राइम नबर उसके अलावा और arrow कोई संख्या से भाग ने लगे यानบ जिसका गुननखंड केवल दो हो, यानि एक एक हो और एक उखुद हो, उसको बोलते हैं हम लोग प्राइम नमर्ज जैसे देखिए, दू को हम लोग डिवाइड करेंगे, दू को कौन-कौन संख्या से भाग दे सकते हैं, दू को एक से भाग दे सकते हैं, पुरा-पुरी कर ज सब्सक्राइब करेंगा, पांच को भी वैसे ही करेंगा, अब मालने ते हम 4, 4 चार में देखिए, एक से भी भाग लगेगा, मतलब 4 का एक गुननखंड एक होगा, इसके बार दो हुगा, इसके बार चार होगा, मतलब 3 गुननखंड हो गया, तो ये प्राइम नमबर नहीं ह जो एक और स्वैम से कटे उसके अलावा और कोई संख्या से नहीं कटे उसको बोलते हैं प्रायम न्बर या बोल सकते हैं कि जिसका गुणननखंड केवल प्रायम नमबर हम लोग एक और पढ़ेंगे क्या ? एक compound number compound number क्या था ? compound number को हिंदी में हम लोग बहुते है योगीक संक्या compound number क्या था ? compound number ऐसा number है जिसमें अगर हम लोग जिसका मतलब दो गुननखंड से ज्यादा हो मतलब जिसका दो गुननखंड ने उससे ज्यादा हो इसका मतलब क्या कि कोई वैसी संख्या जिसमें जब हम भाग देंगे न तो एक तो एक से कटेगा एक से जितना भी संख्या सब कट जाएगा एक से और स्वैम से तो सब संख्या उसको बलते हैं हम लोग compound number जैसे चार, चार क्या है compound number कैसे, क्योंकि एक से भी कटेगा, दो से भी कटेगा, और चार से भी कटेगा, यानि दो से ज्यादा से कट रहा है, यानि दो से ज्यादा इसका गुणन कांड़, इसी के चलते ये क्या होगे, compound number छो, छो क्या से कटेगा, एक से कटेगा, दो से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा और छो से भी कटेगा, यानि दो से ज़ादा होगी है छो, आठ, नो दस, बार यह सब क्या है? यह सब एक तरह का compound number compound number मतलब कि यह क्या है? योगिक संखिया ठीक, यहां तक कोई प्रोब्लम नहीं वहाँगा यह तक समझ में आ गया हो तो एक बार कोमेंट करके जरूर बता यहाँ च्था के बादiences क이 आएगा अब आएगा सत्मा सत्मा कै आएगा सत्मा आएगा एक इंटीजर्स लंबर अब किय आता है हो देखिए Integers I, N, T, E, G, E, R, S Integers Number मतलब कि पुर्णांक पुर्णांक संख्या अब देखे पुर्णांक संख्या क्या होता पुर्णांक संख्या क्या होता पुर्णांक संख्या क्या होता सो देखे पुर्णांक संख्या में जैसे एक हम लोग का लाइन है, यह लाइन में यहाँ क्या है? ओरीजीन है, ओरीजीन 0 से स्टार्ट होता है, 0 से अगर राइट साइड में हम लोग जाएंगे, तो परलस होगा, मतलब 1, 2, 3 ऐसे होगा, जीरो के लेप साइड में जाएंगे, तो क्या होगा? माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 इसी को हम लोग बोलते हैं पुर्नांग संख्या पुर्नांग संख्या किसको बोलते हैं जिसमें धनातमक और रिनातमक के साथ सा 0 भी आये मतलए एक ऐसा समूर एक ऐसा समुझ जिसमें धनात्मक और रिनात्मक संख्या के साथ साथ जीरो भी आये उसी को बोलते हैं लोग पुरनांग संख्या इंटीजर्स नमबर इसको ध्यान रखना है यानि ये रिनात्मक संख्या और जीरो के साथ साथ जैसे देखे इधर तो अपना हम लोग को negative number है इसके बाद जीरो है इसके बाद ये इधर क्या है एक दो तीन चार पांच नेचुरल नमबर है मतलग कि प्रकृतिक संक्या जो रिनातमक संक्या सुन्य और प्रकृतिक संक्या के समुख को हम लोग क्या होते हैं Integers number जिसको ध्यान रखना है और इसमिन देखтории सुन्य के दाहिने और संख्या होता 1 2 345 राइट साइडे जो होता उसको रोते हैं धनातमक पुरनांग को इसका जो बाएट साइड होता उसको लोग क्या करेंगा लेकिन रो के पास बहुत पांवर है यह 0 कोई भी संख्या के दाहिने और लग या ना तो यह 0 से hero बन जाएगा और अगर बाएन और लग या ना तो फिर इसका कोई अस्तितोर नहीं रहेगा जैसे दीखे एक है एक के अगर दाहिने और 0 लग या तो यह 10 रुपए हो गया लेकिन एक के बाइशी हो गया तो यह क्या होगा एक ही रूप्य रहेगा तो यह देख जीरो का ये पौगर है थुआ और अब साथ होग Corp क्या होगा परिमेलट है यह क्या होगा एक थ्यान क्या हो रखना है जमकर लोग को जितना बता रहा हैं सिहां आगला दिन क्योच्षक करेंगे इसे करेंगे गलत होगा तब तब आप पिथार stupidum का तो के रेचनल नंबर स्नलन नंबर मतलब किया परी मैं संख्य करेंगे कुछ नहीं लेकिन आ इसा आणा बात बोलेंगे फ्रेक्शन के आप मतलब कि जिसको हम लोग P बटा Q या A बटा B के रूप में हम लोग लिख सकते हैं, उसी को बोलते है प्रेस्टनल नंबर, लेकिन Q और B बराबर note 0 यानी नीचे 0 नहीं आना चाहिए, उपर P को हम लोग क्या बोलते हैं, P को बोलते हैं Once Numerator, और Q को बोलते हैं क्या Her Denomenator, यह चिर्सनी रखना है रेस्नल न्मबर किसको बहुते है उन्य संख्या जिसको पी-बटा-क्यू के रूप में लीख सकते हैं उसको बहुते क्या रेस्नल नंबर लेकिन नीचे वाला संतो जीरॉ नहीं होना चाहिए है ये इची ध्यान रखिए Document में ऑफ यहां से एब पता करना कि कौन कौन परिमेसंग्या जैसे एक एक नीचे कुछ नहीं है तो क्यों है वक्रति परिमेशंग्या यहांद यानि पसी बताथ क्यों यह सब क्या है यह सब परिमे controversy तो आयो परी में संख्या मतलब जो रस्माच चुकते होगी इसके बाद नमवा नमवा के जागा इस थूब इस स्ट पिवए ilन नंबर मतलब और है अवप भरी में खर्लीमे sounds जह अब पर्यमे वहिसी संख्या जिसको इसे टर्फ में नहीं लिख सकते हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्या अब परिमेशन क्या है जैसे देखिए रूट 2 रूट 2 को परिमेशन क्या हमें नहीं लिख सकते हैं क्यों क्यों कि देखिए रूट 2 का क्या भेल होता है एक दसमल चार एक चार ऐसे ऐसे यह इंफाइनाइट तक जाते रहता है रुकता नहीं है रुके गा ही नहीं तो हम लोग बटा में क्या लिखेंगे इसको पॉइंट खटा के लिए कुछ नहीं लिख सकते है रूट 3 अब आप Лोग को बताना है ये रूट 4 परिमेश संख्या अब लोग को कमेंट करके comment box में बताना है कि यह जो root 4 है वो परिमेश संख्या या अपरिमेश संख्या ठेक अब एक चीज़ यहां से ध्यान रखेगा कि हम लोग क्या पढ़े रहते हैं अपरिमेश संख्या अपरिमेश संख्या यहां एक चीज़ ध्यान रखेगा है यह जो पाई है, पाई, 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 इसको बोलते हैं, पाई, यह साइन है, इसको ग्रीक वर्ड बोल सकते हैं, पाई है, इसका यह क्या है, पाई एक और परिमे संख्या है, इसको ध्यान रखना है, पाई एक और परिमे संख्या है, लेकिन, लेकिन इसका भेल्यू एक क्या था, इ एक बाइस बटा साथ बाइस बटा साथ एक क्या है परिमे संख्या लेकिन अगर इसको एक और देली होता है क्या तीन दस्मल एक चार एक छो ऐसे ऐसे यह जाते ही रहे आगे यह भी क्या है और परिमे संख्या समझें यह ऐसे ऐसे आगे जाते रहएगा यह कभी भी अंद नहीं होगा तो यह भी क्या एक अपरी में संख्या ना और पाइक है। आप परिमेंशंख्या, परिमेंशंख्या, लेकिन 3 दस्मल, 14, 16 जीती रहेगा अनान तक जाएगा यह क्या है और परिमेंशंख्या, ठीक 9 आओगे, अब एक मतलब वास्त्वीक संख्या रियल नंबर इसको हिंदियों बोलते हैं हम बोगी वास्त्वीक संख्या अब तेके हैं रियल नंबर क्या था दिए olvac क्या आताइए ग्रूप और रियोर्ट पैसनल नंबर इन्हों Rs.I Aloan टो मतलब हम ग्हीं मंतलब difficult संख्या हों के समुह को हम तो क्या बलते हैं वास्तिक संख्या मतलब क्या यह होता है गुरूप और रेस्नल नंबर है रेस्नल नंबर एंडरी रेस्नल नंबर ठीक इसको ध्यान रखना एज अनबर को जैसे क्सी णोंता हो सक'Tता है माइनस चार हो सक्ता है ही बट्स हो सकता है जिस सब क्लाना नमबर मतलब कि दोनों को मिलैं कि जो रेसन नंबर है जो इस दोनों का जो सम्मूं होगा गुरूप होगा उसी को हम लोग बोलेंगे क्या है रियल नंबर कि आज बहुत सारा चीज हम आप लोग को बता दिये हैं और देखते हैं और और बताते हैं थोड़ा सा देखिए इतना तो हम लोग पढ़ लिए अब हम लोग अर और नंबर सिस्टम फोर तो नंबर सिस्टम में थोड़ा सा हम लोग 판 अ whispering कि अधे यह साथ डेखेंघंगे एघंग मतला इसको जयादा लंबा करेंगे जैसा देखिए फर्स्ट क्याआथ दो से विभाजित होने का नियम दो से विभाजे का नियम क्या है दो से कौन कौन से संख्या विभाजित हो सकता है तो इसको ध्यान रखना है कि कोई भी संख्या हो जिसका अंती में अंती में क्या होना चाहिए जीरो और अंती में होना चाहिए संख्या जिसके अंध में जीरो और संप्सम्टर क्या मिलें वो दौ सबभाजी था ज Rice, जैसे यूदम फट मारी बस जैसे 3, 4, 5, 6, 0 लास्ट में क्या है? 0, दौ सबभाजी थे बस खत्म फिर क्या होना चाहिए? 1, 2, 3, 4, 5, 6 लास्ट में क्या 6 है? संख्या, । यही इसमे नियम आप लोग सीके लिए अब दूसरा क्या होना जाहे, कि तीन से विभाज हूने का नियम अकर तीन से कौन सी संख्या विभाज होगा उसको द्यान में रखना तो क्या करना है कि कोई भी शंख्या लिखे जैसे एक, दो, तीन, एक सो तईस लिखें, इसको चेक करना है कि यह तीन से विवाजित है या नहीं, तो जितना भी संख्या दिया हुआ, जितना भी संख्या दिया हुआ, उसको जोड़ दीजिए, उसको जोड़ दीजिए, और जोड़ने के बाद क्या कि यह तीन से भागा जोडने के बाद तीन से भाग दे देकर देखaboutफिए अगर ंगर कट रहा है तो ठीक है है तो खट रहा है तो ठीक है जैसे यह जासे च्कों जौडते कि चार दूड़Boy तो Light जोने के बाद जो संख्यार वह तीन से विभाजित है या नहीं है तो 3 से विवाजित होने का नियम सिख लिए इसको चेक कर लेते हैं 8, 7, 15, 15, 20, 20, 26, 26, 24, 30, 30, 30, 30 मत्तर ये भी 3 से विवाजित है, ठीक हो गया, खत्म अब देखें, तीसरा क्या 4 से विवाजित होने का नियम, क्या है, वो देखिए चार से विवाजित होने का नियम, कोई भी संख्या जिसके अंती में, अंती में क्या होना चाहिए, अंती में अगर 2 0 हो, अंती में कितना 0 हो, 2 0 हो, इसका 2 है, अंती में 2 0 हो, अगर कोई भी संख्या उसका अंती में 2 0 है, तो 4 से विवाजित है, या, अंती में जो 2 संख्या ह उस दो संख्या को जोड़ के देखिए, जोड़ के देखिए, सॉरी, क्या हम बोलें, कि जिसके अंतिम में क्या है, अंतिम में दो जीरो हो, तो वो चार से विवाजित होगा, या जो भी संख्या है उसका अंतिम दो संख्या देखी अगर अंतिम दो संख्या चार से विभाजित है तो टोटल संख्या चार से विभाजित है जैसे देखिए सो लाश्ट में क्या है दो जीरो है चार से विभाजित है हाँ पचीर चोंगा सो ठीक है दस लाश्ट में दो जी 3, 2, 5, 2, 4, अब इसको देखते है, 4 से और देखना है, पूरा देखना है, पूरा नहीं चैथक करना है, बस last ऑला देखिए, 24, last में क्या, 24, 18, Mitsubis, а14 on it, बस यह हो गया, और क्या लेखते हैं, और लेखते हैं, जैसे 35, बार, 10, 25, 6, अब इसको देखना है कि यह 40 बीवाजित से छारा से वीभाजित का इसे Sí Ч led ऑफ च्षा क्या है Vb governance jai complaining अए इस में जिसके लाष्ट में जीरो और पांच हो वह पांच इस बीभाजित हो गाई कि जिसके अंत्यन से घीन कें जीरो और पांच वह पांच से दिसके अंत्यने में जीरो Kanis संख्या मिले जिसके अंती में जीरो और सम संख्या में लोग दूसर विभाजित है तीन से विभाजित होने का नियम क्या है कि कोई भी संख्या दिया हुआ है उस संख्या सब को जोड़ दीजिए सब को जोड़ने के बाद देखें तीन से विभाजित है कि अगर तीन से पूर चार से बिभाजित हो जा रहा है पूरा पूरा चार से पूरा पूरा भागा लग जा रहा है तो वह देख लेना है कि यहां हो बस पांच तक आप लोग शीख लिए पांच तक तो शीख लिए अब दिखिए अब क्या आना चाहिए एक दो तीन चार पांच अब आना चाहिए पच्छों क्या 6 से विभाजित होने का निया है जो संख्या 2 से और जो संख्या 3 से विभाजित है वो संख्या 6 से विभाजित है बस इसमें कुछ निकरना है जो संख्या 2 से और जो संख्या 2 से और 3 से विभाजित है है कि उसक्रम चोटर भाची मालों छोगा कि अप्छन है जो शुआ है जो संख्या दोसे और से दोनों चोटर होगा बस अब जैसे ऑगर इसको चेक करना चाहते तो चेकING भी कर सकते हैं उसको देखते हैं बाषसे शूर्ण देखते हैं दो से भीवाजी था पूरा पूरी इसके बाद देखे तीन से तो तीन से क्या करना जोड़ देना क्या चो तीन नौ पला जीरो यानि थीन थी आ इनो मतलब यह दो सब्सक्राइब से जीरो पजेतिस एकसो फांच चो उस्य चाइब इस्सी तरह से यह था जाट से तो इस चाइब में थोड़ा लफड़ा है तो साट वला लफड़ा है तो इसको बता है इसको कहीं छोड़ते हैं साट वला को हम जी समय यह क्यों आयगा उसी टैन इसको बताएंगा अब देखिए गदा निया क्योंकि टाइम ज्यादा वेस्ट होगा ना कि आट से भीभाजित होने का नियम क्या है जिसके अंत में दो जीरो हो और जिसका लाश्ट में दो अंक क्या होना चाहिए आठ से अंधने वेस्ट क्या ऄद आठै होत से नियम क्या है की जिसके लाश्ट में दो जीरो ऑ şekilde लाश्ट ते संख्या और अगर आठ से भीभाजित है तो पूरा पूरी संख्या दिया होnd fantasilate कि इसको ध्यान रखना अ कि så कि एक किसी किसी किकी लाश्ट मेरा कोीभी संख्या या तीन गो 0 अगर नई भी हो तो क्या है कि लाष्ट में जो तीन गो संख्या हो तीन गो संख्या हो वो अगर दोनों में से कोई भी condition एक follow हो रहा है तो 8 से पुरा कुरी भी भागी था जैसे में जैसे में क्या होना चाहिए देखें 5 9 पांच, नो, तीन, एक, डो, जीरो, देखें, लास्ट में क्या है, तीन गो जीरो नहीं है, लास्ट में एक गो जीरो है, माल लेते हैं, एक कंडिशन फेलो है, तो सकेंड कंडिशन क्या है, सकेंड कंडिशन क्या है, सकेंड कंडिशन है, कि लास्ट में जो तीन संख्या है, उ data तो देखे कि अगर बिभाजित है तो तीन से बिभाज़ज नहीं है तो नहीं है नौ में भी वैसे करना जो भी संख्या दिया उसको जोड़के देखिए और जोड़ने के बाद जो भी संख्या आ रहा है उस संख्या को नौ से भाड़ देखे देखिए अगर वो पुरा-पूरी कड़ जा रहा आप लोड कर देंगे और अपलोड कर देंगे और अपलोड करके प्रीमियर में लगा देंगे तो आप लोग जरूर देखिएगा और फिजिक्स सुबद का जो फिजिक्स कलास चलता फिजिक्स कलास जरूर अटेंट कीजिए फिजिक्स कलास में अच्छा अच्छा ची जोहां भी कॉंसेप्ट आप लोको बता दे रहा है ठीक थैंक यू और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ने कियों दे चैनल जरूर सब्सक्राइब विजिए या ठीक थैंक यू